हलो आज हम जो माइक एंपूर्टर और माइडाकुमेंटर रिसके लिबन को पर्मिनिंटर रिमोव करने के तरीके के बारे में शिखेंगे इसके लिए start पर जाएंगे और run पर क्लिक करेंगे यहां पर gp.edit.msc टैप करेंगे और enter , इसके बाद administrative template पर double click किजिए और यहां पर आपका desktop जो दिखे रहा है उस पर double click किजिए तो हमें recycle bin निकालने के लिए हमें यह जो remove recycle bin icon from desktop जो दीख रहा है इस पर properties पर click कीजिए right click करके और इस पर enable कर दीजिए और click on apply and click on ok then आपको जो recycle bin है उच्छे ले गया और आपको आपका जो recycle bin है वो फिर से वापस आने के लिए properties disable apply और आपका recycle bin फिर से आ जाएगा अगर आप जो my computer दीख रहा है desktop पर उसे निकालना चाह रहे हैं इसके लिए properties enable apply और आपका my computer चले गया है same if we want to remove my documents then इसके लिए यहाँ पर enable कर देंगे और ok और आपका my documents चले गया और आपन recycle bin को भी हम निकाल सकते हैं same procedure अगिए हाँ र्सक्वार हाँ तो लूश